विजय रिया को लोगों ने घर से बेघर कर दिया, उसका घर तोड़ दिया। बेचारा इतनी मेहनत करके यूट्यूब पे कुछ पैसे कमा रहा था, ये दोस्तों लोगों से देखा नहीं गया। जो लोग विजय रिया को परेशान कर रहे हैं, उसका घर तोड़ रहे हैं, उसको भाड़े पे रहने के लिए मजबूर कर रहे हैं, दोस्तों मेरा मन तो करता है ऐसे लोगों को जूते से मारना चाहिए और उसका बेचारे का घर तोड़ दिया लोगों ने। ऐसा क्यों करते हैं लोग? ऐसा आखिर करके लोगों को क्या फ़ायदा मिलता है, मैं ये नहीं समझ पाता कि बेचारा vijay riya vlogs को तो आप सब जानते ही होंगे दोस्तों, उसके साथ उसके जीवन में अभी बहुत बड़ी घटना घट रही है। लोग उसे इतना ज़्यादा परेशान क्यों कर रहे हैं, उसका घर क्यों तोड़ दिया, वो घर से बेघर अभी भाड़े पे रहने को मजबूर क्यों हो गया। दोस्तों वो सारी बातें मैं इस वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि आज मैं मजबूर हो गया दोस्तों। जो घटना विजय रिया के साथ हुई, इस घटना पे मैं मजबूर हो गया वीडियो बनाने के लिए। मुझे बहुत ज़्यादा दुख लगा, यहाँ दर्द हुआ, मेरे दिल में दर्द हुआ, इसीलिए मैं आज विजय रिया के लिए वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों। तो दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, परिवार अपने परिवार के साथ खुश होंगे। दोस्तों अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी भी दबा लीजिए। तो दोस्तों अभी मैंने जो बात बताई कि vijay riya vlogs, जो विजय रिया है वो दोनों बेचारे घर से बेघर हो गए हैं, उनका खुद का घर लोगों ने तोड़ दिया है। जैसा कि आप सबने वीडियो में देखा ही होगा कि विजय भाई अपना घर बना रहे थे और इतना ज़्यादा मेहनत करके वीडियो बनाते थे, तो कुछ पैसे उनको यूट्यूब से मिलते थे, पर वो पैसे दोस्तों लोगों से बर्दाश्त नहीं हुआ और उनके पीछे भी दुश्मन लग गए, उनका घर बर्बाद कर दिया। आज उनको भाड़े पे रहने के लिए मजबूर कर दिया लोगों ने। दोस्तों जहाँ पे विजय रिया भाई ने अपना घर बना रहा था, वहाँ पे दोस्तों उनको जाने की रास्ता नहीं दी लोगों ने। अब देखिए, सोचिए दोस्तों, वो बेचारा अपनी मेहनत से बना रहा था, उसको रास्ता नहीं देंगे लोग तो वो बेचारा कहाँ से निकलेगा, कहाँ से जाएगा। दोस्तों आप सबको ये क्या लगता है, ये सही है या गलत है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों विजय रिया अच्छा आदमी है, बेचारा अपने बल बूते पे चैनल को खड़ा किया और इस मुकाम पे लाया। अभी लोग उसको इतना ज़्यादा जल रहे हैं कि उसको रास्ता भी नहीं दे रहे हैं, उसकी वजह से उसका घर भी टूट गया, फूट गया। दोस्तों लोगों ने तोड़ने को बोल रहा है कि लोग उसको बोल रहे हैं, उसके बगल वाले बोल रहे हैं कि ये घर हटाओ, ये घर तोड़ो। तो अभी उसका घर दोस्तों लगभग टूट ही चुका है, रास्ता भी नहीं दिया निकलने को। अब सोचिए उसके बच्चे, बीबी और उसके परिवार के लोग उसके घर पे कैसे आएंगे जब रास्ता ही नहीं रहे, रहेगा। सोचिए आपको अगर आने जाने की रास्ता नहीं मिलेगी तो आप अपने घर पे कैसे जाएंगे। दोस्तों ये सही है या गलत है दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ऐसे हालात में विजय रिया क्या करे दोस्तों, आप ये भी कमेंट में बताइएगा। दोस्तों इतना बेचारे को इतना ज़्यादा परेशान कर रहे हैं दोस्तों, मुझे बहुत बुरा लगा। विजय रिया भाई इतना टेंशन मत लो, हम लोग आपके साथ हैं, पूरा सपोर्ट है, इतना चिंता मत लेना। भगवान आपका हर एक कदम अच्छा करेगा, हर आने वाला दिन अच्छा होगा। और ऐसे लोग सभी के पीछे लगे रहते हैं, जब कोई आदमी आगे बढ़ता है तो उसके पीछे लग जाते हैं लोग, सभी लोग जानते हैं दोस्त। जो लोग विजय रिया को परेशान कर रहे हैं, उसका घर तोड़ रहे हैं, उसको भाड़े पे रहने के लिए मजबूर कर रहे हैं दोस्तों, मेरा मन तो करता है ऐसे लोगों को जूते से मारना चाहिए। कोई इंसान अपने बलबूते मेहनत की वजह से अगर थोड़ा आगे बढ़ जाता है, ऐसे लोगों को आखिर लोग क्यों परेशान करने लग जाते हैं, उसको दुश्मन की नज़र से क्यों देखने लगते हैं दोस्तों। ये दोस्तों मेरी बात दिमाग में समझ नहीं आया दोस्तों, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा प्लीज़ दोस्तों। भाई विजय रिया को मैं इस वीडियो से क्या कहना चाहता हूं कि हम सब आपके साथ हैं, आप ज़रा सा भी टेंशन मत लेना, अगर कुछ होगा तो हम लोग हैं, आपको फुल्ली सपोर्ट करेंगे। और दोस्तों आप सबसे एक बहुत ज़रूरी मैं बात बताने बता रहा हूं कि दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि ये वीडियो वो साले जो लोग विजय रिया को परेशान कर रहे हैं ये वीडियो देखें। ऐसे लोगों को चप्पल जूते से मारना चाहिए, नंगा करके मारना चाहिए दोस्तों। लोगों को चप्पल जूते से मारना चाहिए, नंगा करके मारना चाहिए दोस्तों। कलंक लोग हैं, वो बेचारा अब अपने घर न जाए, रास्ता उसको न मिले तो वो कहाँ जाए। आप सब दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके ऐसे गंदे लोगों के पास भी ये वीडियो पहुंचनी चाहिए। इसीलिए दोस्तों इस वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में। ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नमस्ते।